happiest minds का IPO आ चुका है और उसे आप zerodha के ज़रिए कैसे IPO को बुक कर सकते हो। सात तारीख से लेकर नौ तारीख लास्ट डेट है, उसको मैंने कैसे बुक किया है मैं आपको दिखा देता हूँ। जिनको नहीं पता है, बहुत से लोगों को नहीं पता है, ये video सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है, तो वो लोग कृपया इसको देख लें और समझ लें कि अपने IPO को आप zerodha से कोई भी IPO अगर नया लॉन्च होता है तो इसे कैसे बुक करना है। zerodha kite के जरिए अगर आप करना चाहते हो तो zerodha kite और डेस्कटॉप दोनों ही ऑप्शन है। पहले आपको zerodha kite पे बता देता हूँ। zerodha kite पे आप जाने के बाद आप नीचे देख रहे हो आपकी आईडी दे रहा है, आईडी पे टच करो आप। जैसे ही आप आईडी पे टच करोगे, आईडी पे नीचे आप जैसे ही टच करोगे तो ऊपर देखो IPO लिख के आ रहा है, आप IPO पे टच कर दो, ये आपको वेबसाइट पर लेकर चला जाएगा कंसोल की, zerodha की कंसोल की वेबसाइट पे लेके जाएगा। वहाँ पर आपको अपकमिंग आईपीओस के बारे में भी जानकारी मिलती है और अभी जो IPO चल रहा है उसके बारे में भी। तो बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। ये यूपीआई से भी पेमेंट आप कर सकते हो, तो यूपीआई ही यूज़ करो, ज़्यादा बेस्ट रहता है। ये सत्ताईस तारीख को आपका ब्लॉक कर देगा, अमाउंट सत्ताईस तारीख को ही डिडक्ट करेगा, सत्ताईस तारीख तक ब्लॉक कर देगा। यहाँ
ये खुल गया है हमारा विंडो। ऊपर देखो कंसोल लिख के आ रहा है, IPO है, तो ये IPO देखो यहाँ लिख के आ रहा है happiest minds और बिड प्राइस लिख कर आ रहा है सामने। तो क्वांटिटी जो है टोटल नब्बे की लेनी पड़ेगी हमें अगर मजबूरी है। क्वांटिटी नब्बे का लॉट है इनका और प्राइस जो है एक सौ पैंसठ रुपये से एक सौ छियासठ रुपये के बीच में है। तो इसका जो स्टार्टिंग डेट है आज से है सात तारीख से और एंड डेट जो है नौ तारीख तक है। तो हम यहाँ पर ये बिड लगा कर यहाँ बिड लगाएंगे, तो ये बिड को टच कर दिया जो ब्लू कलर से था। अब यहाँ मैं यूपीआई आईडी से करने वाला हूँ, तो दो सेकंड के लिए मैं अपनी यूपीआई आईडी जो डालूँगा तो उसके लिए मैं थोड़ा सा हाइड कर दूँगा। ठीक है, मैंने यूपीआई आईडी ऊपर डाल दी है, तो यूपीआई आईडी जो भी डाल दी, तो इसके बाद अब नीचे इन्वेस्टर टाइप में मैं इंडिविजुअल हूँ यहाँ, तो इंडिविजुअल ही रहने दूँगा। और क्वांटिटी, तो क्वांटिटी मुझे नब्बे चाहिए ही चाहिए, नब्बे है वहाँ पे दिया हुआ तो नब्बे ले लेते हैं, कोई इश्यू नहीं है उसमें। और बढ़ाकर ट्राई करेंगे अभी हम, एक दो लॉट और मैं ख़रीदने वाला हूँ। तो cut off price, cut off price नहीं, मैं डायरेक्ट सीधे इसके मैक्सिमम एक रुपये से क्या फ़र्क पड़ता है, एक सौ पैंसठ की जगह एक सौ छियासठ रुपये लगा देता हूँ। तो यहाँ पे छोड़ दीजिए, आप सीधे नीचे चले आइए। तो देखिए चौदह हज़ार नौ सौ चालीस रुपये। तो यहाँ जो एक चेक बॉक्स आपको मिल रहा है, इसे आपको क्लिक कर देना है, ताकि ये बता रहा है आपको कि I hereby undertake that I have read the, मतलब आपने सारे डॉक्यूमेंट्स को केयरफुली रीड कर लिया है और यूपीआई से जो है बिडर पे आपके प्राइस को सेबी जो है उस पैसे को ब्लॉक कर देगा। कुल मिला के ये है, मतलब आप ऐसा समझ लेना। यहाँ सबमिट पर हम क्लिक करेंगे।
फ्रेंड्स, जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये कंफर्मेशन मैसेज आ जाएगा और इस कंफर्मेशन मैसेज के बाद आप समझ लेना कि आपको ये IPO बुक हो गया है, बट लेकिन पेमेंट आपका ब्लॉक होना बाकी है। इसके लिए एक कंफर्मेशन मैसेज जिस यूपीआई को आपने सिलेक्ट किया होगा, फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम वगैरह, एक्स वाई जेड जो भी यूपीआई आपने सिलेक्ट किया है, मैंने यहाँ पर फ़ोन पे सिलेक्ट किया था, तो फ़ोन पे पे एक मैसेज आ जाएगा कंफर्मेशन का, उतना अमाउंट ब्लॉक करने का सेबी की तरफ से। तो आप उसको ब्लॉक करने के लिए पूछेगा, तो यहाँ पर जैसे इस तरह से दे रहा है तो मैं यहाँ पर यस कर दूंगा। इसके बाद एक कंफर्मेशन मैसेज आपको थोड़ी देर बाद या एक घंटे बाद या शाम तक आ जाएगा कि आपका इतना अमाउंट ब्लॉक हो गया है, जो कि सत्ताईस तारीख को डिडक्ट होगा अगर आपको IPO अलॉट हो जाता है। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स, ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए फुल इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहूँगा। कमेंट जरूर करिएगा कैसी लगी ये वीडियो। Thanks for watching.